Hi guys, I am Swapnja Sharmaa and welcome back to my channel. सबसे पहले thanks to all of you. मैं जब भी बोलती हूँ कि प्लीज़ लाइक करो तो आप सब लोग uh, हमेशा लाइक करते हो and thanks to all those people जिनकी वजह से एक्चुअली मैं मोटिवेट होती हूँ रोज़ ये वीडियो रिकॉर्ड करके एनालिसिस आप तक पहुँचाने के लिए। सो, आज क्या एग्जैक्टली हुआ, आज पूरे दिन भर कल के हाइज एंड लोज के बीच में ही मार्केट रहा। एक रेंज बनाई उसने, इन बिटवीन मूव्स दिए उसने, nifty ने भी दिए, banknifty ने भी दिए, बट कल के लिए जो है फिर से एक इंटरेस्टिंग पॉइंट पे आके मार्केट रुक गया है। डेफिनेटली हम देख रहे हैं कि हाई लेवल से बहुत अच्छा खासा रेजिस्टेंस उसको मिल रहा है सेंसेक्स को, banknifty को, nifty को। कल मंथली एक्सपायरी भी है banknifty की। सो, देखते हैं कल के लिए क्या लेवल्स निकल के आते हैं एंड क्या लॉजिक निकल के आते हैं। So let's dive in. Alright, so this is Nifty. Nifty का ये जो आज की कैंडल बनी है कल के हाई एंड लो के बीच में ही है। हमने एक बहुत अच्छा खासा प्रेशर आते हुए nifty में देखा है एग्जैक्टली इसी लेवल से, जो एक इंपॉर्टेंट लेवल डिस्कस करी थी, तकरीबन 24,340 के आसपास की ये लेवल थी। अगेन इसी के बीच में कैंडल रुकी है। बट अगर हम 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखें, 15 मिनट पे एग्जैक्टली क्या हुआ, मार्केट इस सेलिंग जोन पे ही आज ओपन हुआ, फिर से उसने इसी जोन से प्रेशर लिया, नीचे आया, नीचे में जो कल का एक लो बना था यहाँ पे उसने एक अच्छा पैटर्न बनाया। कौन सा पैटर्न है वो? ये एक डब्ल्यू पैटर्न बनाया है जाते जाते। इस पर्टिकुलर लो के पास अराउंड 24,133 के पास एक डब्ल्यू पैटर्न nifty ने बनाया है ऑन 15 मिनट टाइम फ्रेम। 24,186 उसकी नेकलाइन थी और ये जो कैंडल है 1345 की कैंडल ने उसके ऊपर जो है अच्छी खासी क्लोजिंग दी है। और if you see the diversion, यहाँ पे एक लोअर लो बनाया और यहाँ पे एक हायर लो आरएसआई ने भी बनाया है। सो, ये एक W pattern and again activate हो गया है। क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस डब्ल्यू पैटर्न से? एटलीस्ट ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 24,133 एक अच्छा सपोर्ट है फिलहाल के लिए। बट आज का जो अगेन प्राइस एक्शन हुआ है इस, इसका ये भी मतलब है कि 24,330 के आसपास ये जो सेलिंग जोन है ये अच्छा खासा सेलिंग एरिया भी है। सो, बहुत ही यहाँ पे तगड़ी फाइट चल रही है बुल्स की और बियर्स की। यहाँ पे बिल्कुल अच्छे खासे फोर्स में बियर्स है और यहाँ पे अच्छे खासे फोर्स में बुल्स है। इन बिटवीन मार्केट जब तक यहाँ पे रहेगा वही है, एक कंसोलिडेशन पीरियड है। बट जब भी अब ब्रेकआउट इसके नीचे देगा, 24,133 के नीचे देगा, और अगर देता है कल, तो हमको एक बहुत शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है। सेम अगर ये मार्केट इस पर्टिकुलर सेलिंग जोन के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो एक बहुत अच्छी रैली हमको फिर से देखने को मिल सकती है nifty में भी। कल के लिए क्या हो सकता है? जाते जाते उसने क्या बनाया है, एक ये स्विंग पॉइंट बनाया है और जो बड़ा प्रोमिनेंट स्विंग पॉइंट है ये वाला, इसके ऊपर वो क्लोजिंग नहीं दे सका 24,239 के ऊपर। सारे सिनारियोज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले flat opening, flat opening below 24,239 and about 24,186। ये वाली जो लाइन है वो क्यों नेसेसरी है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये एक नेकलाइन है एंड एक्चुअली नेकलाइन भी एक सपोर्ट का काम करती है। और यहीं पे मार्केट कंसोलिडेट होता रहा और फिर कहीं ना कहीं इस तरह से कैंडल देता है फ्लैट ओपनिंग में ऊपर की तरफ, तो हम फिर से इस हाई के तक के टारगेट्स लेके चल सकते हैं। इस नेकलाइन के नीचे अगर मार्क nifty क्लोजिंग देता है तो ये जो है एक बहुत शॉर्ट टारगेट है, 24,133 के आसपास के टारगेट हम देख सकते हैं। यहाँ पे देखना पड़ेगा और कि यहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि किस तरह से मार्केट अगेन फिर से रिएक्ट करता है, क्या बायर्स यहाँ पे फिर से जोर लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं। बट अगर इसके नीचे क्लोजिंग होती है nifty की इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे, मतलब कहीं ना कहीं इस डब्ल्यू पैटर्न का एसएल हिट हो जाएगा। और जब भी किस कभी भी इस तरह के पैटर्न के एसएल हिट हो जाते हैं तो दूसरी तरफ मूव बहुत ज़्यादा शार्प आती है। बिल्कुल इस पे ध्यान रखना, अगर ये अगर 24,133 के नीचे कैंडल क्लोजिंग देती है और उस और उस कैंडल का भी लो ब्रीच होता है तो हमको एक शार्प सेलिंग आते हुए दिखने को मिल सकती है। इसका थ्री मिनट का टाइम चार्ट देखते हैं। एक अच्छी खासी सेलिंग की अपॉर्चुनिटी दी थी। सबसे पहले जो एक उसने रेंज बनाई थी, ये एक ओपनिंग रेंज थी यहाँ से 24,349 एंड इसका लो बनाया था 24,273। जैसे ही एक ओपनिंग रेंज बनाई, फिर इनसाइड बार कैंडल इसने बनाया था। मैंने ये स्ट्रेटजी ट्विटर पे भी पोस्ट करी हुई थी इनसाइड बार वाली कि इसको as a trend reversal use किया जा सकता है। ट्रेंड यहाँ पे कहीं ना कहीं अप था, तो यहाँ से इधर तक के टारगेट में एक्सपेक्ट कर रही थी जब इसकी नीचे वाली रेंज ब्रीच हो जाती है। ये कैंडल है टाइम स्टैम्प में अगर बताऊँ 942 का, यहाँ पे इसने नीचे वाली रेंज ब्रीच करी तो एक एंट्री पॉइंट यहाँ पे बनती थी और एसएल इस स्विंग पॉइंट के ऊपर। इवेंचुअली वो नीचे आया, इस पर्टिकुलर लेवल पे उसने काफी देर, मतलब एक बार बाउंस लिया, फिर नीचे आया, फिर दूसरी बार बाउंस लिया। I was expecting this target 24,122, पर वो कुछ वो आया नहीं। और जैसे ही वापस इस स्विंग पॉइंट पे आया और उसने ये two bullish candle यहाँ पे बनाई थी, तब मैंने जाके मेरे nifty के फ्यूचर थे वो कवर किए हुए थे, कवर किए थे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। उसके बाद अगेन वो नीचे गया, फिर एक अच्छी खासी मूव उसमें आई और जाते जाते फिर से ये जो एक रेंज बनाई थी वहीं पे कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लेके नीचे क्लोजिंग दिया है उसने। आ, तो कल के लिए भी अगर आप देखोगे तो शॉर्ट अगर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो इसके नीचे बहुत शानदार शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलेगी 24,122 के नीचे, और लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी 24,350 के ऊपर अच्छी खासी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इन बिटवीन मार्केट थोड़ा सा चॉपी रह सकता है। Let's see banknifty now. Banknifty भी आ, हमारा ये जो सेलिंग जोन था ये 52,590 आसपास, 95 के आसपास एक open is equal to high candle उसने बनाई थी। बहुत स्ट्रांगली इसने नीचे की तरफ आया था और यहाँ पे नीचे आके एक कंसोलिडेशन जोन में वो चला गया। कंसोलिडेशन जोन में काफी देर तक banknifty रहा। जो एक एक्सपेक्टेशन थी मुझे कि 51,939 तक एटलीस्ट आएगा, वो वो आया नहीं है, इन बिटवीन ही रहा है। अगर इसका वन आवर का टाइम फ्रेम देखे, सी this is one hour का time frame of banknifty, 52,000 के आसपास एक स्विंग पॉइंट बनाया था। जब वो नीचे आया एग्जैक्टली 52,000 के आसपास उसने एक बाउंस लिया और वहां से फिर से उसने ऊपर की तरफ गया है। तो as long as banknifty is concern, अगर कल इस 52,000 के नीचे वो क्लोजिंग देता है on 15 minute time frame also, इसके नीचे सस्टेन करता है 15 मिनट टाइम फ्रेम के नीचे, तो इवेंचुअली 51,675 वगैरह के टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं। एक ये जो प्रेशर यहाँ पे आया है ये हमको इसका एक सेकंड लेग यहाँ पे देखने को मिल सकता है below this 52,000। As long as ये 52,000 के ऊपर है, ज्यादा से ज्यादा मुझे लग रहा है कि 52,400 के आसपास चला जाएगा। इसके ऊपर जाता हुआ फिलहाल banknifty नहीं दिख रहा है। मैक्सिमम 400 के आसपास एक बार फिर से प्रेशर आते हुए banknifty में देखने को मिल सकता है। बट अगर ये यहाँ पे 400 के ऊपर सस्टेन रहा, 52,400 के ऊपर, फिर इवेंचुअली हम फिर से 52,600 के आसपास के टारगेट देख सकते हैं। इसका भी हम banknifty का ओआई डेटा देखते हैं। 52,000 के आसपास जो है स्ट्रैडल बने हुए हैं ऑलमोस्ट, और 51,500 एक अच्छा बेस समझ में आ रहा है, और 52,500 पे कॉल राइटर्स ज्यादा है। आज का अगर हम काम देखें इसमें तो पुट राइटिंग अच्छी हुई है यहाँ पे। सो, जब तक वो 52,000 के ऊपर है तब तक ठीक है, जैसे ही वो 52,000 ब्रीच करेगा, आज भी हमने देख देख रहे हैं कि 52,000 पे नए कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं, बट अगर वो कल 52,000 ब्रेक होता है तो एक one way rally banknifty में नीचे की तरफ हमको आती हुई दिख सकती है, क्योंकि ये सारे पुट राइटर्स फिर वाइंड अप करेंगे और कहीं ना कहीं banknifty नीचे जा सकता है। फिफ्टी टू सिक्स हंड्रेड के आसपास जो है कॉल राइटर्स आए हुए हैं, ऊपर की तरफ है कॉल राइटर्स, अच्छे खासे कॉल राइटर्स है, but if you are long, first जो टारगेट है वो फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के आसपास बुक करना एंड देखना कि फिफ्टी टू फोर हंड्रेड किस तरह से रिएक्ट करता है। सस्टेन होता है तो फिर ऊपर के टारगेट ओपन हो जाएंगे banknifty को। बट ये जो प्रेशर आया है on 15 minute, these candle, these are very strong candles, तो ये पूरा जो है एक सेलिंग जोन ही बनता है, यहाँ से फिर से प्रेशर banknifty में आ सकता है। Let's see Sensex. Sensex ने भी सेम स्ट्रक्चर 15 मिनट पे बनाया था। ये जो लो है इस लो के आसपास से ही फिर एक यूटर्न लिया था, एक डब्ल्यू पैटर्न बनाया है।
और डब्ल्यू पैटर्न वही है कि एक स्विंग पॉइंट तक तो चला गया है। कल की ओपनिंग देखते हैं, बहुत ज़्यादा निगेटिव फिलहाल नहीं लग रही है। सेंसेक्स 80,000 के नीचे कल ट्रेड करने लगता है तो चांसेस ये भी है कि इवेंचुअली ये 79,771 ब्रेक कर देगा वो। एज लॉन्ग एज ये 80,000 के ऊपर है, फिर से एक बारी 8450 के टारगेट्स हमको देखने को मिल सकते हैं। ये जो लेवल है, ये जो डब्ल्यू पैटर्न बना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर टारगेट दे के जाएगा तो यहाँ तक दे के जाएगा 8450, और अगर इसका एसएल हिट होता है इस डब्ल्यू पैटर्न का तो हमको शार्प सेलिंग आते हुए दिख जाएगी सेंसेक्स में भी। तो 79,197 ये जो एक जोन है वो एक सपोर्ट का काम कर सकती है इन दैट केस अगर नीचे आता है तो। So these are all important level. Again ये सारे जो लेवल है वो मैं एक्स पे पोस्ट कर दूंगी, और अगर आपको ये लेवल्स यूजफुल लग रहे हैं तो don't forget to like it, share it and subscribe it. So good night and have a nice trading sessions ahead.